हेलो फ्रेंड्स, आज की big breaking news NEET UG 2021 students के लिए, तो सभी स्टेट्स के स्टूडेंट्स के लिए गुड न्यूज़ है गाइस। सभी स्टेट कोटा की जो counselling होनी है उसका शेड्यूल रिलीज हो चुका है और सभी स्टेट्स का रिलीज हो चुका है। तो आज इस वीडियो में मैं यही बताने वाली हूँ कि किस पर्टिकुलर स्टेट का जो counselling शेड्यूल है वो कब से स्टार्ट होने वाला है, राउंड वन की counselling, round two, mop up round और स्ट्रे वैकेंसी राउंड कब तक आपका कंडक्ट करवाया जाएगा। फुल ऑफिशियल शेड्यूल जारी किया गया है। तो ऑफिशियली नोटिस जो है वो मैं आपको दिखाने वाली हूँ इस वीडियो में। तो सबसे पहले गाइज, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको NEET UG counselling cut off और ऑफिशियल नोटिस से रिलेटेड की पल पल की अपडेट आपको मिलती रहे। और गाइज, इस पूरी इन्फॉर्मेशन को देखने के लिए वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा क्योंकि ये सभी स्टेट्स के स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो गाइज देखिए, साथ में फ्रेंड्स, यदि आप नीट की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो Unacademy आपके लिए लाया है amazing offer. Unacademy Prodigy twenty third January morning ten A M, class seventh, eighth, ninth, tenth, engineer और इंजीनियरिंग और मेडिकल एस्पायरेंट्स के लिए एक्साइटिंग स्कॉलरशिप और रिवार्ड्स भी रखे गए हैं। ऑल इंडिया लेवल पर ये टेस्ट होने वाला है और इसको फ्री ऑफ कॉस्ट इनरोल करने के लिए प्रिया वन एट कोड आपको यूज़ करना है। एक्साइटिंग रिवार्ड्स रखे गए हैं एवरी टेस्ट के लिए। आपका ट्वेंटी नाइन्थ जनवरी और थर्टीन फरवरी को टेस्ट रखा गया है। रैंक वन वाले स्टूडेंट को मैकबुक एयर मिलेगा और जिन भी स्टूडेंट्स का रैंक टू टू थ्री आएगा उनको Apple iPhone, rank four to five वाले स्टूडेंट को एप्पल आईपैड और रैंक सिक्स टू फोर्टी वाले स्टूडेंट को Amazon Echo Dot, rank forty one to hundred वाले स्टूडेंट्स को अमेजोन वाउचर मिलेंगे। और साथ में गाइस स्कॉलरशिप स्लैब्स भी रखी गई है। रैंक वन टू टेन वाले स्टूडेंट को hundred percent scholarship, rank eleven to twenty five वाले स्टूडेंट को सेवेंटी फाइव परसेंट स्कॉलरशिप और जिन भी स्टूडेंट्स का रैंक ट्वेंटी सिक्स टू हंड्रेड होगा उनका फिफ्टी परसेंट स्कॉलरशिप और rank one zero one to two hundred वाले स्टूडेंट को ट्वेंटी फाइव परसेंट स्कॉलरशिप और two zero one to five hundred वाले स्टूडेंट को फिफ्टीन परसेंट की स्कॉलरशिप मिलेगी। तो गाइज आप शेड्यूल देख सकते हैं, class seventh, eighth, nine, tenth, I I T, J double E, class eleven, twelfth and dropper year students के लिए चार टेस्ट रखे गए हैं अलग अलग दिन। तो आप टाइमिंग देख सकते हैं कौन सा आपको सूट करता है, ठीक है। और नीट टू थाउजेंड ट्वेंटी टू के लिए अगर आपको क्रैक करना है तो नाइनटीन्थ जनवरी से सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स के थ्रू आपकी क्लासेस जो है वो जारी की जा रही है। और NEET UG मेगा कॉम्बैट याद रखा गया है। अब आपका हिंदी और इंग्लिश दोनों लैंग्वेजेस के अंदर अवेलेबल है। 45 मिनट्स का टेस्ट रहेगा, 28 क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। Gold, silver, bronze medal top three rankers के लिए रखे गए हैं। टॉप 25 रैंकर्स के लिए सर्टिफिकेट्स भी रखी गई है। पाँच करोड़ रुपए प्लस का आपको रिवार्ड जीतने का मौका मिलेगा। तो गाइज 500 लकी पार्टिसिपेंट्स को मिलेगा मौका गैजेट्स और गिफ्ट वाउचर्स जीतने का। तो 16 जनवरी मॉर्निंग 11 ए एम। अगर आपने अब तक इनरोल नहीं किया है तो सबसे पहले इनरोल कीजिएगा।
Class eleventh, twelfth and dropper year students का सिलेबस अलग अलग रहेगा, वो आप देख सकते हैं, ठीक है। तो याद रखिए 16 जनवरी मॉर्निंग 11 ए एम आपको जो भी Unacademy का फ्री प्रोडक्ट होता है, अगर आपको फ्री ऑफ कॉस्ट वो यूज़ करना है तो प्रिया वन एट कोड से आप उसको यूज़ कर सकते हैं। और यदि गाइस कोई भी आप Unacademy का पेड कोर्स लेना चाहते हैं तो प्रिया वन एट कोड यूज़ करने से फ्लैट टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, वहाँ से डायरेक्टली आप इनरोल कर सकते हैं। अब गाइज हम बात करते हैं NEET UG counselling को लेकर। ये आप सभी को पता है एमसीसी का जो counselling शेड्यूल था ये 14 जनवरी को रिलीज हो चुका है और जब रिलीज हुआ था तभी मैं अपने चैनल के ऊपर आपको इन्फॉर्म कर चुकी थी, ठीक है। counselling शेड्यूल जारी हो चुका था, लेकिन state quota से रिलेटेड उसके अंदर कुछ भी नहीं डाला गया था। तो गाइज फाइनली ऑफिशियल नोटिस जारी हो चुका है, state quota की counselling का जो शेड्यूल है वो भी जारी हो चुका है कि किस पर्टिकुलर स्टेट की counselling जो है वो कब स्टार्ट करवाई जाएगी। तो गाइज आपके एमसीसी जो All India Quota की counselling होगी उसके जस्ट बाद state quota की counselling स्टार्ट हो रही है। ऑफिशियल नोटिस जारी हो चुका है ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो आपको मैं डायरेक्टली ऑफिशियल नोटिस दिखाने वाली हूँ और बताने वाली हूँ कब से राउंड वन की counselling स्टार्ट होगी, राउंड टू मॉप अप और स्ट्रे वैकेंसी राउंड कब तक चलेंगे और क्या कुछ अपडेट, कोई इन्फॉर्मेशन या कोई अर्जेंट अपडेट दी गई है ऑफिशियल नोटिस के अंदर, वो क्या दी गई है। तो देखिए गाइज आप सभी के लिए गुड न्यूज़ है, आप सभी को ऑल द बेस्ट counselling में पार्टिसिपेट करने के लिए। अब हम देखते हैं ऑफिशियल नोटिस। तो देखिए गाइज ये मैंने ओपन कर दिया है जो ऑफिशियल नोटिस आपका जारी हुआ है counselling शेड्यूल को लेकर ही। तो counselling schedule for the academic year 2021 for online UG counselling to be conducted by MCC and state UG counselling, ठीक है। एमसीसी और स्टेट दोनों का ही शेड्यूल जारी कर दिया गया है to be conducted by respective state counselling authorities. तो गाइस सबसे पहले अगर हम बात करें फर्स्ट राउंड की counselling की, तो फर्स्ट राउंड की जो counselling है देखिए यहाँ पर दिया गया है All India Quota की जो counselling होगी, जिसके अंदर deemed universities, central universities institute, ESIC, AIIMS, JIPMER, AFMC, इन सभी की जो सीटों के ऊपर counselling करवाएगा वो एमसीसी counselling करवाएगा और 15% जो स्टेट्स की सीट रहेगी उनके ऊपर counselling होगी। तो वो 19 जनवरी से 28 जनवरी तक चलने वाली है राउंड वन की counselling एमसीसी के थ्रू। अब हम बात करें स्टेट counselling, तो जो state quota की counselling होगी गाइस वो 27 जनवरी को शुरू होगी, 31 जनवरी तक चलेगी और ये सभी स्टेट्स की रहेगी, ठीक है, किसी एक स्टेट की नहीं है। जितने भी आपके स्टेट्स है सभी स्टेट्स की counselling 27 जनवरी को स्टार्ट होने वाली है, 31 जनवरी जो, जो लास्ट डेडलाइन है वो दी गई है। अब गाइज मान लिया जाए कि फर्स्ट राउंड में आपका सिलेक्शन हो गया, ठीक है, state quota या फिर All India Quota के थ्रू, तो आपकी जो लास्ट डेट रहेगी ज्वाइनिंग की, रिपोर्टिंग की, कॉलेज में एडमिशन की, तो तो एमसीसी के थ्रू अगर आपका हुआ है तो 4 फरवरी तक आपको रिपोर्ट करना है और state quota की counselling में आपका सिलेक्शन हुआ है तो 7 फरवरी तक आपको रिपोर्ट करना है। क्लियर गाइस? अब हम बात करते हैं जो सेकेंड राउंड की counselling होगी। तो सेकेंड राउंड की counselling जो एमसीसी के थ्रू कंडक्ट करवाई जाएगी 15% सीटों पर, वो 9 फरवरी से स्टार्ट होगी, 18 फरवरी तक चलेगी। और state quota की जो counselling होगी वो गाइस 15 फरवरी से स्टार्ट होगी और 18 फरवरी तक गाइस चलने वाली है state quota की counselling. ठीक है, अब जो लास्ट डेट रहेगी ज्वाइनिंग की वो क्या रहेगी? तो गाइज लास्ट डेट रहेगी ज्वाइनिंग की 26 फरवरी 2022। ये एमसीसी के थ्रू यदि आपका सिलेक्शन सेकंड राउंड के अंदर हुआ है तो, और यदि आपका सिलेक्शन हुआ है state quota के थ्रू तो 24 फरवरी लास्ट डेट रहेगी ज्वाइनिंग की। ठीक है, अब उसके बाद सेकंड राउंड आपका कंप्लीट हो गया, अब आपका मॉपअप राउंड स्टार्ट होगा। थर्ड राउंड जो counselling का होगा वो होगा मॉपअप राउंड, और मॉपअप राउंड के का जो counselling एमसीसी कंडक्ट करवाएगी वो 2 मार्च से 11 मार्च तक कंडक्ट करवाएगी। और गाइस जो state quota की counselling होगी वो 7 मार्च से 10 मार्च तक आपकी चलेगी। अब आपकी बात आती है कि मान लिया जाए मॉपअप में आपका सिलेक्शन हो गया है तो आपको कॉलेज में रिपोर्ट कब करना है, तो कॉलेज रिपोर्टिंग लास्ट डेट दी गई है। अगर एमसीसी के थ्रू आपका एडमिशन हुआ है तो 19 मार्च तक आप ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, आफ्टर that आपको प्रॉब्लम हो जाएगी। state quota के थ्रू आपका सिलेक्शन हुआ है तो 15 मार्च ही लास्ट डेडलाइन है, आपको ज्वाइन करना है। ठीक है, अब बात करते हैं हम जो नेक्स्ट राउंड आता है ऑनलाइन स्ट्रे वैकेंसी राउंड, जो पहले एमसीसी कंडक्ट नहीं करवाता था लेकिन अब की बार एमसीसी कंडक्ट करवाएगा। ठीक है, ठीक है, तो जो ऑनलाइन स्ट्रे वैकेंसी राउंड रहेगा, जो फोर्थ राउंड रहेगा, central, All India Quota, central deemed universities, ESIC, AIIMS, JIPMER, Pondicherry और कराईकल सीटों के लिए, तो 21 मार्च से 22 मार्च आपका ये चलेगा एमसीसी के थ्रू। अगर हम बात कर ले state quota की को, तो गाइज एक ही डेट दी गई है 16 मार्च। 16 मार्च को आपको स्ट्रे वैकेंसी राउंड जो है उसमें पार्टिसिपेट करना है, तो 16 मार्च लास्ट डेट रहेगी state quota की, और एमसीसी की 21 मार्च से 22 मार्च रहेगी। क्लियर है गाइज? अब बात करते हैं जो ज्वाइनिंग की लास्ट डेट रहेगी स्ट्रे वैकेंसी राउंड की वो क्या रहेगी। तो एमसीसी के थ्रू अगर आपका सिलेक्शन हुआ है तो 26 मार्च आपकी लास्ट डेडलाइन है, और अगर state quota के थ्रू आपका सिलेक्शन हुआ है तो 20 मार्च जो है वो आपकी लास्ट डेट रहेगी। ठीक है, अब गाइज हम बात करते हैं नोट क्या दिया गया है। For ensuring faithful obedience of time schedule and also keeping in view the limited time available for conducting counselling, all participating institutes, colleges are directed to treat all Saturdays, Sunday and gazetted holidays as working days. ठीक है, तो counselling में आप सभी को पता है काफ़ी ज़्यादा डिले हो गया, तो अब जल्दी जल्दी जो है काम शुरू किया जा रहा है और जल्दी जल्दी से उसको फिनिश किया जाए, इसलिए बोला गया है कि जितने भी सैटरडे संडे और जो गैजेटेड हॉलीडेज़ रहेंगे उन सबको वर्किंग डे काउंट करना है, कोई भी छुट्टी अब नहीं रहेगी, ठीक है, जब तक counselling पूरी कंडक्ट नहीं करवा ली जाती है। तो गाइस ये था state quota counselling और All India Quota counselling का फुल शेड्यूल। स्टूडेंट जो है काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हो रहे हैं कि कब से counselling शुरू होगी, All India Quota की दे दी लेकिन state quota की कब होगी। तो गाइस state quota का भी फुल एंड फाइनल यहाँ पर दे दिया गया है, ठीक है। फिर भी अगर आपको इन सबसे रिलेटेड कोई डाउट होता है तो आप कमेंट के जरिए पूछ सकते हैं। और गाइज अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि हर वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहती है। तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा और गाइज चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो जल्द ही मिलेंगे अब नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू गाइज। तो NEET 2021 की counselling 19 जनवरी से आपकी स्टार्ट हो रही है। और गाइस सीट मैट्रिक्स मैं बता दूं आपको 17 जनवरी को आपकी जो सीट मैट्रिक्स है वो जारी हो जाएगी सभी इंस्टीट्यूट्स की, सभी कॉलेजेस की, ठीक है। तो जैसे ही जारी होगी आपको इस चैनल के थ्रू इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। Okay guys, thank you.